जय हिंद। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel army G K in Hindi and army running पर। दोस्तों आज हम सॉल्व करेंगे army technical exam paper. दोस्तों आप अगर आप स्पेशली army technical में अगर आप जाते हैं, अगर आप यहाँ भर्ती होना चाहते हैं तो दोस्तों आपकी जो परीक्षा होती है 200 नंबर की होती है। और रही बात फिजिकल की, वो आपके लिए पास करना बहुत ज़रूरी है और फिजिकल के आपको कोई नंबर नहीं दिए जाएंगे। जैसे जीडी में होता है ना कि 100 नंबर का आपका फिजिकल होता है, 60 नंबर फर्स्ट ग्रुप में लाओ दौड़ निकालते हो तो 60 नंबर और सेकंड ग्रुप में आते हो तो 48 नंबर आपको मिल जाते हैं। और 10 बीम अगर आप लगाते हो तो 88 नंबर का आप सेकंड ग्रुप में हो जाता है और फर्स्ट ग्रुप में अगर आप हैं तो, तो 100 नंबर आपके फिजिकल में मिल जाते हैं। तो ये आपको टेक्निकल में आपको ये कुछ नहीं मिलता है। तो दौड़ आपको कैसे भी करके अंदर आपको पहुंचना ही होगा। फर्स्ट ग्रुप में पहुंचिए, कैसे ही पहुंचिए, आपको दौड़ आपको पास करनी होगी दोस्तों, तभी आप फिर उसके बाद मेडिकल होगा, उसके बाद मेडिकल आपका फिट होना चाहिए। रिफर रिफर हो गए तो आप देख लीजिए, अगर वैसे आप मेडिकल आपका फिट होना चाहिए। फिर उसके बाद आपका एग्ज़ाम होगा दोस्तों। अब एग्ज़ाम होगा 200 नंबर का। अब बताता हूँ कि इसमें क्या-क्या आएगा। दोस्तों ये है सब्जेक्ट, क्वेश्चन और marks, general knowledge and reasoning. तो 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्वेश्चनों की संख्या 10 है और एक क्वेश्चन के लिए 4 नंबर, तो ये हो गए 40 नंबर के। अब मैथ्स है दोस्तों, 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 4 नंबर के, तो ये हो गए 60 नंबर की। अब फिजिक्स, इसके भी 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 4 नंबर का एक होता है, तो टोटल हो गए 60 का। केमिस्ट्री 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 4 नंबर आपको दिए जाएंगे क्वेश्चन के लिए, तो ये 40 का। तो ये हो गया दोस्तों 200 नंबर, आपके हो गए 200 नंबर पूरे। और पासिंग मार्क्स दोस्तों, जैसे एनए का एग्ज़ाम देते हैं तो आप अगर आपके भाई कोई लोग देते हैं तो उसमें भी पासिंग मार्क्स 80 लिखा होता है, इसमें भी 80, पर 80 से दोस्तों आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आप 140 प्लस करना, 130 प्लस जितना भी है आप कोशिश करना। और पढ़ने वाले दोस्तों आजकल, क्योंकि अब पहले के तरह नहीं होते कि आजकल अब सब लोग पढ़ाई करते हैं और लाने वाले 180-90 भी ले आते हैं एग्ज़ाम में, तो आपका सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा दोस्तों। और मैथ दोस्तों 15 क्वेश्चन, अगर आप दोस्तों मैथ अगर 60 नंबर हटा दें जिन लोगों की मैथ कमज़ोर है, तो फिर दोस्तों 160 बचता है आपके लिए। तो 160 ही में से फिर आपको 160 लगभग, फिर आप 2-4 ही गलत कर सकते हैं। वरना कुछ दोस्तों अगर आप मैथ की थोड़ी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है तो कम से कम आप मैथ में 5 से 7 या पाँच आठ क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करने की आपको कोशिश करनी चाहिए। तो कम से कम 5 तो आप कर ही सकते हैं, तो आपका चयन आसानी से हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं।
तो ये है दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन। दोस्तों ज़्यादा टफ नहीं पूछे जाते, लगभग जो जैसे अगर आप जीडी में जाते हैं या उसी लेवल का ज़्यादा रहता है इसमें जो जीके होता है, और नर्सिंग असिस्टेंट में भी ज़्यादा लेवल उतना नहीं रहता, मतलब ठीक ठाक ही रहता है, तो आप कर ले जाओगे आसानी से। हमारे सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है, तो ये आपको बताना है, which is the smallest planet in our solar system. तो इंग्लिश वाले दोस्तों आप लोग यहाँ से अपना देख लें। तो हमारे सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है, तो बेहद आसान क्वेश्चन है, ये आपको आता होगा, ऑप्शन नंबर डी यानी कि बुध। तो ये बिल्कुल आपका सही है। सबसे बड़ा ग्रह यह है बृहस्पति, गर्म ग्रह है यह है मंगल, और पृथ्वी यह है दोस्तों, इसको हरा ग्रह भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, रघुवंश नामक पुस्तक डैश डैश इन या इन्होंने लिखी है, डॉट इन्होंने लिखी है, तो ये आपको बताना है। तो रघुवंश दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे गांधी जी ने कौन सी पुस्तक लिखी है, नेहरू जी ने कौन सी पुस्तक लिखी है, या कोई और भी, तो इस तरह से क्वेश्चन एक आध पूछ लिए जाते हैं। तो रघुवंश दोस्तों यह है कालिदास, कार कालिदास। हितोपदेश दोस्तों यह है नारायण पंडित की, और विष्णु शर्मा ने पंचतंत्र लिखी है, और आर के नारायण दोस्तों मालगुड़ी डेज, दोस्तों आर के नारायण ये मालगुड़ी डेज, ये आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है तो वह समय क्या कहलाता है? तो ऑप्शन डी आप हटा लेंगे, ऑप्शन सी भी आप हटा लेंगे। अब कई लोगों को अगर नहीं पढ़ा है तो सूर्य ग्रहण लगाएं, चंद्र ग्रहण लगाएं, सूर्य ग्रहण लगाएं, चंद्र ग्रहण लगाएं, तो इस तरह की कन्फ्यूजन हो जाती है। तो जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाए तो वहाँ पर होता है दोस्तों सूर्य ग्रहण, सूर्य ग्रहण। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्लासी की लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो प्लासी की लड़ाई दोस्तों सीधे सीधे याद रखना सत्रह सौ सत्तावन में लड़ी गई थी, सीधे सीधे एग्जाम में। पानीपत का एक युद्ध भी पूछा गया था एक बार एग्जाम में, तो पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था, ये आप याद रख लेना। और सत्रह सौ चौंसठ यहाँ पर है, तो सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था बक्सर का युद्ध, तो अगर ये आता है तो ये आप याद रखेंगे।
तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा नहीं है? तो ये आपको बताना थोड़ा आपके लिए टफ हो सकता है। तो रूसी है, स्पेनिश है, फ्रेंच है और जर्मन ये संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा नहीं है, तो ये आपको याद रखना है। और दोस्तों दिवसों से भी, जो दिवसों के क्वेश्चन है, जैसे आपको पंद्रह अगस्त से छब्बीस जनवरी ये पता है, इसके अलावा खेल दिवस, पर्यावरण दिवस और भी जो दिवस होते हैं, शिक्षक दिवस, वायुसेना दिवस, थल सेना दिवस, ये दिवस भी आप याद कर लेना। यहाँ से भी एक आध क्वेश्चन पूछे जाते हैं और चार नंबर आपको आसानी से मिल जाते हैं। तो प्ले लिस्ट में भी है दोस्तों वीडियो, आप वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। और मैंने कल एक वीडियो दी थी आपको, उसमें जो टेक्निकल में रीजनिंग पूछी जाती है पाँच नंबर की, वो नहीं पाँच क्वेश्चन दोस्तों, चार नंबर का एक क्वेश्चन होता है, तो बीस नंबर की, ये आप, आप बीस में से दोस्तों रीजनिंग पूरी बीस आप कर ले जाएंगे। तो वो वीडियो आप दोस्तों ज़रूर देखिए, वो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगी। Army technical paper करके एक प्ले लिस्ट है, आप वहाँ जाकर आपको ज़रूर मिल जाएगी। तो अगला है दोस्तों, सबसे हल्की धातु का नाम बताओ। सबसे हल्की मैग्नीशियम, लिथियम, सोडियम या फिर हीलियम। तो सबसे हल्की धातु आपकी हो जाएगी दोस्तों, ये आपने बहुत पढ़ा होगा। तो सबसे हल्की धातु ये लिथियम, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगर दोस्तों आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन ये गलत है तो आप कमेंट में बता सकते हैं ताकि मैं अगली बार सुधार कर सकूं, और कमेंट ज़रूर कर देना ताकि और लोगों को भी पता चल सके। तो अगला क्वेश्चन है, माचिस में कौन सा पदार्थ उपयोग किया जाता है? तो माचिस में कौन सा पदार्थ उपयोग किया जाता है? तो बेहद आसान है, तो माचिस में होता है दोस्तों लाल फास्फोरस, लाल फास्फोरस, ये एम जी मैग्नीशियम है, ये नहीं होता है, लाल फास्फोरस। तो ये दस को, तो ये थोड़ा आगे पीछे हो गया। तो ऑस्कर अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये फिल्म में दिया जाता है। तो ये दोस्तों जीके का हो गया, जीके के पाँच ही पूछे जाते हैं, तो एक आपको एक्स्ट्रा मैंने बता दिया। अगला क्वेश्चन है, रेडियम की खोज किसने की थी? तो बेहद आसान है, आपको आता होगा। रेडियम की खोज मैडम क्यूरी ने, देखने की जरूरत नहीं, सीधे आपको उत्तर लगाना है। अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट की खोज की थी और इनके नाम पे नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। अल्बर्ट आइंस्टीन, इनको आप भली भांति जानते होंगे क्योंकि आप टेक्निकल में जा रहे हैं, पीसीएम से आप होंगे तो अल्बर्ट आइंस्टीन तो आप भली भांति जानते हैं। ई एम सी स्क्वायर आपको इनका वो भी पता होगा। अगला क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है दोस्तों सोडियम क्लोराइड नहीं, सोडियम क्लोराइड खाने वाला होता है एन ए सी एल।
धावन सोडा भी नहीं होता, क्लोरीन नहीं, तो ये होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। ये बेकिंग सोडा या खाने का सोडा भी इसको कहते हैं, ये भी आपने पढ़ा होगा। अगला क्वेश्चन है हंसाने वाली गैस, तो ये आपको फ्री में चार नंबर देके जाएगी एक क्वेश्चन में। और जगह भी अगर आप दोस्तों कोई आपने और भी फॉर्म भरे, दिल्ली पुलिस या फिर कोई एसएससी जीडी या फिर कोई और फॉर्म भी, तो वहाँ भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये है नाइट्रस ऑक्साइड यानी कि N two O, N two O. अगला क्वेश्चन है विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? लोहा, सीसा, टंगस्टन, ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट तो नहीं है, लोहा भी नहीं है, सीसा भी नहीं है, यह है टंगस्टन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है डॉपलर का प्रभाव इसके लिए लागू होता है। तो ये आपको बताना है कि डॉपलर का प्रभाव इसके लिए लागू होता है, केवल प्रकाश की लहर, केवल ध्वनि तरंग, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो ये केवल ध्वनि तरंग के लिए होता है डॉपलर प्रभाव। अगला क्वेश्चन है डेसिबल है, तो डेसिबल बेहद आसान है, डेसिबल मापता है दोस्तों ध्वनि मापने का यंत्र, तो ध्वनि की तीव्रता। तो इस तरह से और जैसे प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है, इसके अलावा लैक्टोमीटर से क्या मापा जाता है दूध, इसी तरह से समुद्र की गहराई फैदोमीटर, वायुदाब बैरोमीटर। तो इस तरह से इनको भी आप याद कर लेना। यहाँ से एक क्वेश्चन भी अगर आ गया तो चार नंबर आपके आपको मिल जाएंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है एथेन के दहन का अंतिम उत्पाद है। तो एथेन के दहन का अंतिम उत्पाद है कार्बन डाइऑक्साइड और पानी, एथेल और कार्बन, कोयला या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड और पानी। तो एथेन के दहन का अंतिम उत्पाद है ये दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड और पानी, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन ऊर्जा का अक्षय स्रोत है? निम्न में से कौन ऊर्जा का अक्षय स्रोत है? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस या फिर हवा। तो इसमें आप बहुत से लोग गलती करेंगे, मुझे बताएं। जिन लोगों ने ऑप्शन ए लगाया गलत हो गया, प्राकृतिक गैस नहीं भी है, पेट्रोलियम भी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी है। तो कितने लोगों का सही हुआ आप लोगों को पता होगा, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो ये 100 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में तत्व को रखा गया है। तो केमिस्ट्री के दस क्वेश्चन आते हैं और फिजिक्स के पंद्रह, तो आप लोगों को पढ़ लेना है। आवर्त सारणी में तत्वों को रखा गया है तो उन तत्वों को बढ़ते हुई बढ़ती हुई परमाणु संख्या में, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, बढ़ती हुई परमाणु संख्या में। अगला क्वेश्चन है, सोडियम क्लोराइड अभी आया था NaCl, तो सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक NaCl, तो ये। अगला क्वेश्चन है, स्टेनलेस स्टील का मुख्य घटक क्या है? स्टेनलेस स्टील का मुख्य घटक क्या है? सी, निकिल, क्रोमियम या फिर फी फेरिक। तो इसका मुख्य घटक है तो F E, option number A बिल्कुल सही है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में। क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताना, कितने सही हुआ आपका स्कोर। और इसके अलावा बहुत जल्दी आपको अगली वीडियो मिलेगी, और तब तक आप पढ़ते रहें, दौड़ की भी तैयारी करें, खूब एक्सरसाइज, रनिंग जो भी आप करते हैं वो आप करते रहें। रनिंग पास करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप यहाँ पहुँच पाएंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, बहुत जल्दी आपको दूसरी वीडियो मिलेगी। तो thank you friend, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।